आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे nepal और भारत की। अब आपको पता ही है कि मैं nepal और भारत पे, आई मीन nepal पे मैं लेक्चर क्यों ले रहा हूं। अ, काफी डिस्प्यूट हो गया है, बॉर्डर डिस्प्यूट तो हो ही गया है। फिर उसके बाद ओली साहब ने यह बोल दिया है कि भारत की वजह से कोरोना फैल रहा है nepal में। तो भारत और nepal के रिश्ते कैसे हैं हम देखेंगे, पूरा डीएनए एनालिसिस करेंगे, nepal का थोड़ा इतिहास जानेंगे, केपी ओली की biography को देखेंगे, खड़गा प्रसाद शर्मा ओली जो हैं वो कैसे हैं, क्या वो एंटी इंडियन है, उनका स्टांस एंटी इंडियन है, हम इस पे भी नजर डालेंगे। तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है दोस्तों, जियोपॉलिटिक्स, इंटरनेशनल रिलेशंस और हिस्ट्री सब कवर्ड होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिड अंडरस्कोर रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह पे चेक पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। गौरव सर ने कमाल की किताब लिखी है फेलियर टू ट्रायम्फ, आप इसको StudyIQ की वेबसाइट से प्रीबुक कर सकते हैं। StudyIQ का ऐप आ गया है, प्ले स्टोर से डाउनलोड करिए दोस्तों, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। साथ ही साथ ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी। या भारत देख लीजिए, सबसे पहले तो भारत का नया मैप, आपको पता ही है कि कश्मीर और आई मीन कश्मीर जो है जम्मू एंड कश्मीर को यूनियन टेरिटरी बना दिया गया, जम्मू कश्मीर एक और लद्दाख एक, ठीक है। तो ये रहा हमारा nepal, है ना, हमारा ही बोलेंगे क्योंकि भारत nepal को हमेशा अपना छोटा भाई मानता है, ठीक है ना। अब nepal की जो बॉर्डर है आप देख लीजिए, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, सिक्किम, इन सबसे लगती है, चाइना से भी लगती है, समझ गए। पूरी हिमालयन रेंज जो है ना, ये पाकिस्तान से होते हुए पूरा जम्मू एंड कश्मीर और ये लद्दाख ले कवर करते हुए nepal, फिर तिब्बत, ये पूरी हिमालयन रेंज nepal को कवर, कवर करती है। बहुत ही खूबसूरत है nepal, बहुत ही खूबसूरत है। nepal में बयासी प्रतिशत हिंदू मिलेंगे, समझ रहे हैं। जब पृथ्वी नारायण ने एटीन्थ सेंचुरी में nepal को बनाया था, किंगडम ऑफ nepal स्टैब्लिश हुआ था, तो उन्होंने बोला था यही है असल हिंदुस्तान, यहां पे ही यही है रियल लैंड ऑफ हिंदूज। बयासी प्रतिशत हिंदू मिलेंगे दोस्तों, भगवान शिव की पूजा करते हैं, खूबसूरत पशुपति नाथ टेंपल है यहाँ पे, nepal की कैपिटल काठमांडू है। भारत हमेशा nepal को अपना छोटा भाई मानता है। nepal भारत पे पूरा डिपेंड रहता है, nepal एक लैंडलॉक्ड कंट्री है, ठीक है, सी का एक्सेस है नहीं, तो nepal भारत पे पूरा डिपेंड रहता है और भारत हमेशा nepal की मदद करता है। 1950 में nepal के साथ पीस ट्रीटी साइन की, nepal से लोग आते हैं, भारत उनको रोजगार देता है, खूब सारा रेमिटेंस जो है वो nepal में जाता है। nepal में जब भूकंप आया था दोस्तों 2015 में, तब भारत ने बहुत ज्यादा मदद की थी। मेडिसिन हो गया, एडमिनिस्ट्रेटिव, हर मैटर्स पे nepal की मदद करता है भारत। लेकिन हाल फिलहाल में एक दो सालों में दोस्तों जब से केपी ओली आए हैं तब से भारत और नेपाल के रिश्ते जो है ना वो खराब ही होते जा रहे हैं। और जे जो केपी ओली का अभी स्टांस है वो होना ही था। अगर आप नेपाल और भारत के पिछले पांच साल के इसको मतलब मतलब पिछले पांच साल को अगर ट्रैक करें तो आपको पता ही चल जाएगा कि नेपाल और भारत के जो अभी रिलेशन है उसको होना ही था, मतलब वो खराब होने ही थे, आप कुछ कर नहीं सकते। क्यों? क्योंकि केपी ओली जो है वो कम्युनिस्ट पार्टी से बिलोंग करते हैं और कम्युनिस्ट पार्टी जो है वो जाहिर सी बात है चाइना की तरफ झुकेगी ही झुकेगी, क्योंकि चाइना भी कम्युनिस्ट नेशन है और चाइना हर चीज का फायदा उठाता है। जहां पे पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी होगी वहां पे चाइना कूदेगा ही, उसका फायदा है वहां पे, समझ रहे हैं। वैसे भी चाइना अगर बात करें तो ये पूरे रीजन पे चाइना की कवर नजर है यहाँ पे, ठीक है ना। इधर डोकलाम भी है, तो चाइना चाहता ही है कि इस पूरे रीजन पे वो कब्जा कर ले, ठीक है। तो चाइना नेपाल को इस समय भर भर के मदद कर रहा है। चाइना नेपाल को यह तक बोल रहा है कि तुम क्यों परेशान हो, क्यों भारत से इतनी मदद ले रहे हो, मैं पूरा रेल रूट बना दूंगा तुम्हारे लिए, रेलवे हाजिर है तुम्हारे लिए। और नेपाल के केपी ओली चाइना की तरफ जाते हुए दिख रहे हैं। तो भारत और नेपाल के जो रिलेशन है ना वो हाल फिलहाल में बहुत ज्यादा गड़बड़ हो गए हैं, डगमगा गए हैं। नेपाल ने भारत की करेंसी बैन कर दी थी, आपको याद ही होगा अभी हाल ही में। चाइना ने तो भारत को धमकी तक दे डाली थी, है ना। जब काला पानी टेरिटरी की बात आई थी, अभी मैं काला पानी वो सब मैं कवर करूंगा, तो चाइना ने तो अभी कुछ ही टाइम पहले भारत को धमकी तक दे डाली थी कि आप इस टेरिटरी को अपना मान रहे हो, मान लो कि आपकी जो डिस्प्यूटेड टेरिटरी है हम वहां पे अपना माने, हम उसको अपना माने, हम वहां पे अपनी आर्मी जाके खड़ी कर दें, ठीक है। तो चाइना इस समय नेपाल के साथ पूरा दिख रहा है, लेकिन नेपाल का चाइना के साथ जाना ये नेपाल के लिए भी खतरे से खाली नहीं है, समझ रहे हैं। हमारे आज से रिलेशंस नहीं है नेपाल के, हमारे हजारों सालों से हैं, ठीक है। मौर्यन एम्पायर से, मौर्यन एम्पायर, जब मौर्य एम्पायर का उदय हुआ 250 बीसी के आसपास, सदर्न रीजन ऑफ नेपाल पे भी कब्जा हो गया था मौर्यन एम्पायर का, ठीक है। अशोक चले गए थे, पिलर्स बनवा दिए थे, और तब से 2000 सालों से हमारे नेपाल से अच्छे रिलेशन है, ठीक है। फिर 1769 में दोस्तों जब पृथ्वी नारायण आए, गोरखा राजा, कमाल के राजा, जिन्होंने सब कुछ यूनाइट कर दिया और किंगडम ऑफ नेपाल की स्थापना की, तब भी हमारे बहुत अच्छे रिलेशन थे। 1950 आया, 1950 में दोस्तों नेपाल के साथ एक फ्रेंडशिप ट्रीटी हमने साइन की कि तुम्हारी हर तरीके से हम मदद करेंगे। हालांकि उस ट्रीटी में अभी ये आ, आ, काफी बातें उठ रही हैं कि इस ट्रीटी में बदलाव करो, ठीक है। भारत भी यही चाह रहा है, नेपाल भी यही चाह रहा है, ठीक है। अब दोस्तों नेपाल में क्या हुआ, देखिए नेपाल में 1769 से, इससे पहले भी, ठीक है, लेकिन 1769 से राजा महाराजाओं का राज था, पूरी एब्सोल्यूट मोनार्की थी, ठीक है। यहां पे राजा महाराजा रूल करते थे, कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की यहां पे नहीं थी। 1769 की बात करें तो ये पूरा 1990 तक चला, 1990 तक एब्सोल्यूट मोनार्की रही है।
अब दोस्तों 1960 में nepal में क्या हुआ, एक ऐसा सिस्टम लाया गया जिसमें लोगों के राइट्स को दबा दिए गए। जब लोगों के राइट्स को दबा दिए जाते हैं तो लोग विद्रोह करेंगे। सिविल लिबर्टीज पूरी तरीके से दबा दी गई। 1960 में पार्टी लेस पंचायत सिस्टम, मतलब कोई पार्टी होगी ही नहीं। nepal की सबसे बड़ी पार्टी, दो सबसे बड़ी पार्टी है, एक तो नेपाली कांग्रेस, ठीक है, नेपाली कांग्रेस पार्टी जो है ये सबसे बड़ी वहां की पार्टी है, 1950 में ये बनी थी। फिर कम्युनिस्ट पार्टी जो है वो भी बहुत बड़ी पार्टी जो इस समय सत्ता में है। तो अगर हम बात करते हैं कि पार्टी लेस मतलब पार्टी होगी ही नहीं, राजा ने बोला पंचायत सिस्टम चलाओ, ठीक है। अब यहां पे पूरा राजा का कंट्रोल था। तो हो हुआ क्या 1960 में दोस्तों, 1960 में, 1960 से लेकर 1990 तक nepal डेवलप तो हुआ, मॉडर्निटी आई, लेकिन लोगों को कोई राइट्स नहीं थे, लोगों को उठा उठा के जेल में डाला जाता था। तो अब क्या हुआ, 1990 आते आते nepal में प्रोटेस्ट शुरू हो गए। अब इसको नेपाली मूवमेंट बोला जाता है। जब nepal में प्रोटेस्ट शुरू हो गए, एक तरफ थी सरकार मतलब राजा, और दूसरी तरफ थी सारी पॉलिटिकल पार्टीज, वो यूनाइट हो गई। और 1990 में फाइनली हम देखते हैं कि nepal में कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आई कि अब राजा जो है वो संविधान के हिसाब से चलेगा। लेकिन अभी भी चीजें खत्म नहीं हुई। 1990 से लेकर 2008 तक 18 साल तक ये कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की रही है। और 2008 में finally federal structure, federal government बना, समझ रहे हैं nepal में। तब वहां पे प्रॉपर कॉन्स्टिट्यूशन संविधान लागू हुआ और उसके बाद nepal में ये मोनार्की को खत्म किया गया, राजा महाराजाओं के रूल को खत्म किया गया 2008 में, ठीक है। इसी में दोस्तों एक टॉपिक है नेपाली सिविल वॉर। अब फिलहाल मैं इसको पूरा नहीं समझाऊंगा, ठीक है, क्योंकि फिर ये अलग ही लेक्चर हो जाएगा। लेकिन 1996 में शुरू हुआ था, ठीक है। देखिए जो कम्युनिस्ट पार्टी थी, केपी ओली भी कम्युनिस्ट पार्टी से जुड़े थे, वो बोल रही थी कि हमको कोई कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की नहीं चाहिए, हमको फेडरल गवर्नमेंट बनानी है, ठीक है, हमको ये सब कुछ नहीं, हमको ये नहीं चाहिए। तो इसीलिए शुरू हो जाता है nepal में सिविल वॉर कि राजा महाराजाओं को पूरी तरीके से हटा दो। 1996 से लेकर 2006 तक यह सिविल वॉर चलता है। बहुत लोग मारे जाते हैं दोस्तों, 17,000 से लेकर 18,000 लोग मारे गए, ऐसे आंकड़े दिए जाते हैं। 2006 में यह सिविल वॉर खत्म हुआ और फिर हम देखते हैं कि सरकार और nepal, मतलब ये जो, अ, अ, कम्युनिस्ट पार्टी है, ठीक है, इसके बीच में ट्रीटी साइन हुई। अब इसका नतीजा यह रहा कि मोनार्की खत्म हुई, एक तरीके से कम्युनिस्टों को यहां पे जीत मिली और कम्युनिस्टों की जो एक समय पे सरकार के खिलाफ लड़ रहे थे, अब वो सरकार में आ गए, सरकार में इन द सेंस सिस्टम में आ गए, वो चुनाव लड़ने लगे, समझ रहे हैं। तो 1996 से लेकर 2006 तक ये सिविल वॉर चला और दो हज़ार आठ, अ, 2008 में ये कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की को भी खत्म कर दिया गया। और 2008 के बाद से लगातार इलेक्शन हो रहे हैं और अब यहां पे पार्टी रूल चालू है जैसे भारत में है।
समझ रहे हैं, एक राष्ट्रपति होता है और एक प्रधानमंत्री होता है, फेडरलिज्म है, ठीक है। संविधान को कई बार चेंज भी किया गया। 2015 के बाद जो संविधान आया दोस्तों, उसमें तो बड़ा बवाल हो गया था, आपको याद ही होगा, मधेशियों को लेके पूरा इकोनॉमिक ब्लॉकेड क्रिएट कर दिया था 135 दिनों तक, बड़ी दिक्कत हो गई थी दोस्तों। अब उस समय भी केपी ओली थे, ठीक है। तो ये nepal की इन ब्रीफ हिस्ट्री थी, आई होप इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। अब आप पैरेलली देख के चलिए केपी ओली का क्या रोल है। केपी ओली की बात करें तो इनका जन्म उन्नीस सौ बावन में हुआ। इनका जो परिवार था किसानी करता था, फार्मर्स के परिवार से आते थे। शुरुआती पढ़ाई दोस्तों, पहले तो ये तेराथुम में रहते थे और उसके बाद ये झापा चले गए और झापा से ही इन्होंने चुनाव लड़ा, ठीक है, झापा से ही चुनाव लड़ा, झापा से ही चुन के आते रहिए, ठीक है। और झापा में इन्होंने पढ़ाई की और फिर हम देखते हैं कि स्कूल टीचर भी रहे कुछ टाइम तक, साइंस पढ़ाते थे और फिर कम्युनिस्ट पार्टी से जुड़ गए। उन्नीस सौ छाछठ में इन्होंने अपना पॉलिटिकल करियर शुरू किया और 1970 में, देखिए उन्नीस सौ छाछठ में क्यों, मैंने अभी आपको बताया, सब पैरेलली आप यहां पे लिंक करते चलिए, ये जो लेक्चर आगे बढ़ेगा, आप जो मैंने इंट्रोडक्शन दिया था ना आपको 6 मिनट nepal के बारे में बताया था, उसको देखते चलिएगा। 1960 में क्या हो रहा है, यहां पे सिविल लिबर्टीज nepal में सस्पेंड कर दी। 1966 में ओली पॉलिटिक्स में आ गए, ठीक है। इनफैक्ट बहुत सारे लोग पॉलिटिक्स में आ गए जब उन्होंने देखा कि सरकार का जो एटीट्यूड है, मतलब राजा का जो एटीट्यूड है वो सही नहीं है, ठीक है। तो उन्नीस सौ छाछठ में इन्होंने अपना पॉलिटिकल करियर शुरू किया, ठीक है। बहुत उम्र छोटी थी, याद रखिएगा, लेकिन पॉलिटिकल करियर उन्होंने शुरू कर दिया। उसके बाद 1970 में हम देखते हैं कि इन्होंने कम्युनिस्ट पार्टी ज्वाइन कर ली और फिर ये लगातार पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व रहे, ठीक है। फिर ये डिस्ट्रिक्ट कमेटी के मेंबर बने, झापा मूवमेंट इन्होंने बाकायदा शुरू किया। हालांकि झापा मूवमेंट बहुत ही वायलेंट था, इसमें काफी जाने गई थी दोस्तों। और 1973 से लेकर उन्नीस सौ सत्तासी तक सरकार उस समय क्या कर रही थी, अभी मैंने बताया ना पार्टीलेस, पार्टी को तो कुछ जगह ही नहीं है, तो जो राजा महाराजा थे वो उठा उठा के जो ओपोनेंट्स थे उनको जेल में डाल रहे थे। चौदह साल तक, चौदह साल तक केपी ओली जेल में रहे हैं, 1973 से लेकर उन्नीस सौ सत्तासी तक। उन्नीस सौ सत्तासी जब प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ा तब इनको छोड़ा गया। इनफैक्ट बहुत सारे पॉलिटिकल प्रिजनर्स को छोड़ा गया, ठीक है। और उसके बाद ये इनको इंचार्ज बनाया गया, यूएमएल का इंचार्ज बनाया गया। कम्युनिस्ट पार्टी अगेन ये फुली एक्टिव हो गए कम्युनिस्ट पार्टी में। 1990 में अभी मैंने आपको बताया कि कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की आ गई, लेकिन इनको इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की नहीं, हमको तो मोनार्की ही नहीं चाहिए। और 1996 में फिर सिविल वॉर स्टार्ट हो जाता है। ये communist party of Nepal CPN मतलब कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ nepal के मेंबर थे ये, ठीक है। अब हम ये देखते हैं कि 1990 में ही पीपल्स मूवमेंट भी यही कि इधर मोनार्की को पूरी तरीके से, एब्सोल्यूट मोनार्की को पूरी तरीके से खत्म किया जाए, तो 1990 में जो मूवमेंट चला उसको पीपल्स मूवमेंट कहते हैं, समझ गए। उसके बाद दोस्तों ये इलेक्शन लड़ा इन्होंने और झापा कंस्टिट्यूएंसी से चुन के आते रहे। लेकिन 2006 में दोस्तों, 2006 में जब सिविल वॉर का अंत हुआ और कम्युनिस्ट पार्टी के अभी वो लोग छुपे हुए थे, छुप छुप के लड़ रहे थे, लेकिन जब पीस अकॉर्ड साइन होता है 2006 में, तो जितने भी कम्युनिस्ट मेंबर्स है वो मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में आ गए, केपी ओली भी आ गए। और केपी ओली उस समय डेप्यूटी Prime minister बनाए गए, समझ रहे हैं, deputy prime minister and minister of foreign affairs, जो गिरिजा प्रसाद कोइराला की इंटरिम गवर्नमेंट थी, समझ रहे हैं ये। और फिर 2008 में कंस्टिट्यूएंट असेंबली इलेक्शन हुए, 2008 में मोनार्की को भी खत्म कर दिया, नया संविधान बना nepal का, और फिर इलेक्शन हुए। अब देखिए, अगर हम बात करते हैं nepal के इतिहास की, ठीक है, जब जब nepal में इलेक्शन हुए हैं, नेपाली कांग्रेस, नेपाली नेपाल नेशनल कांग्रेस इन्हीं का ही बोलबाला रहा है। ज्यादातर टाइम 60 टू 75% नेपाली कांग्रेस, नेपाल कांग्रेस ने इलेक्शंस को जीता है। लेकिन पैरेलली दोस्तों कम्युनिस्ट पार्टी भी पीछे नहीं रही है, समझ रहे हैं। उसके बाद दोस्तों हम देखते हैं कि फिर से जब 2013 के कंस्टिट्यूएंट असेंबली इलेक्शन हुए, फिर ये झापा कंस्टिट्यूएंसी से चुन के आए, ठीक है। अब जब 2015 के इलेक्शंस थे, ठीक है, 2015 के जो इलेक्शंस हुए उसमें इनको Prime minister कैंडिडेट और सीपीएन का लीडर बनाया गया, कम्युनिस्ट पार्टी का लीडर इनको बनाया गया, ठीक है। और उसके बाद as a prime minister candidate इनको प्रोजेक्ट किया गया। इलेक्शन हुए दोस्तों, ये जीत के तो इनकी पार्टी जीती तो नहीं, लेकिन हाँ मेजोरिटी ऑफ वोट्स इनकी पार्टी को मिले, ठीक है। अब ऐसा है कि अगर हम nepal की बात करें तो nepal में भी जैसे हमारे यहाँ बाई कैमरलिज्म है, वैसे वहां पे भी बाई कैमरलिज्म है। वहां के, वहां का जो अपर हाउस है, ठीक है, उसको बोलते हैं नेशनल असेंबली, और जो लोअर हाउस है उसको बोलते हैं हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, ठीक है। लोअर हाउस में 275 सीटें हैं। अब यहां पे पार्टी साथ में आई, जो कम्युनिस्ट, जो लेफ्टिस्ट पार्टी थी वो साथ में आई और गठजोड़ करके पार्टी मतलब सरकार बनाई गई, ठीक है, जिसमें केपी ओली को प्रधानमंत्री 2015 में बनाया गया, समझ रहे हैं। अब जब केपी ओली प्रधानमंत्री बनते हैं तो है इनकी कम्युनिस्ट पार्टी, ठीक है, और 2015 के बाद से भारत से रिलेशन इनके खराब होते गए। अब आपको पता ही है कि जब नया संविधान आया था 2015 के बाद, तो nepal को इन्होंने 7 प्रोविंस में बांट दिया था। मधेशी जो है वो अपने राइट्स के लिए लड़ रहे थे, ठीक है, जो nepal में मधेशी रहते हैं वो अपने राइट्स के लिए लड़ रहे थे। अब यहां पे उनके पूरे रीजन को इन्होंने 5 रीजन्स में बांट दिया, एक तरीके से मधेशियों को डिवाइड कर दिया, जिसकी वजह से इनके खिलाफ प्रोटेस्ट शुरू हो गए, जिसकी वजह से इकोनॉमिक ब्लॉकेड 135 दिनों का इकोनॉमिक ब्लॉकेड लगा दिया गया। और भारत जो है उस समय nepal को बहुत मदद चाहिए थी, भूकंप भी आया हुआ था, तो भारत यहां से मदद भेज रहा था, लेकिन वो 135 दिनों का ना पेट्रोल आ पा रहा था, ना मेडिसिन आ पा रही थी, कुछ भी नहीं हो पा रहा था। तो हम ये देखते हैं कि इनका जो इंस्टांस है ना वो यूजुअली भारत के खिलाफ ही रहा है, है ना। हालांकि 2018 में मोदी जी और इनकी मीटिंग भी हुई थी, ठीक है, दोनों की मीटिंग हुई, सब कुछ लगा बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं, nepal और भारत भाई भाई हैं, nepal भारत का छोटा भाई है, लेकिन कभी ना कभी केपी ओली कुछ ऐसा कर देते हैं जिसकी वजह से भारत का और यानी कि हमारा मूड खराब हो जाता है, ठीक है।
चाइना ने क्या बोला, चाइना ने इसका फायदा उठाया। चाइना तो फायदा उठाएगा ही, चाइना की तो स्ट्रेटेजिकली nepal चाइना के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चाइना ने बोला कि हम तुम्हारी मदद करेंगे, तुम परेशान मत हो, हमारे साथ आ जाओ। और केपी ओली है कम्युनिस्ट और चाइना में है कम्युनिस्ट पार्टी, तो दोनों भाई भाई, जाहिर सी बात है, ठीक है। तो ये उसके बाद दोस्तों 2015 से लेकर अभी तक 2020 तक दोस्तों भारत के खिलाफ तो बहुत, भारत के साथ बहुत अच्छे संबंध नहीं रहे हैं। लेकिन बीच में क्या हुआ था कि केपी ओली को इस्तीफा देना पड़ा था। क्यों? क्योंकि केपी ओली की सरकार के खिलाफ देखिए गठजोड़ वाली पार्टी थी। अब देखिए जब भी आप कोलिशन गवर्नमेंट बनाते हैं तो सरकार गिरने का डर तो रहता ही है, और यही हुआ इनकी पार्टी के साथ। बीच में 2016 में, 2015 से 2016 तक काफी दिक्कत रही, लेकिन 2016 में इनको इस्तीफा देना पड़ा। बिल्कुल, क्यों? क्योंकि एक पार्टी ने हाथ खींच लिया, है ना। इनकी जो कोलिशन पार्टी थी, अविश्वास प्रस्ताव लाया गया इनके खिलाफ और पार्टी ने हाथ खींच लिया, तो इनकी सरकार गिर गई। तो 2016 में इनको रेजिग्नेशन देना पड़ा, ठीक है। फिर 2017-2018 तक भारत और nepal के रिलेशन ठीक रहे, लेकिन फिर 2018 में दिक्कत हो गई। अब 2018 में दोबारा ये चुन के आ गए, इस बार तो मेजोरिटी से चुन के आए, ठीक है। 2018 में इस बार तो पूरी तरीके से चुन के आए थे ये कम्युनिस्ट पार्टी जो है। देखिए 2016 में तो यूनिफाइड कम्युनिस्ट पार्टी थी, मतलब सारी लेफ्टिस्ट पार्टी को साथ में मिलकर सरकार बनाई, लेकिन 2018 में अपने बल पे आ गई है और इनको प्रधानमंत्री दोबारा बनाया गया 2018 में, ठीक है। तो आप समझ रहे हैं कि नहीं कि पहला टर्म जब पहली बार 2015 से लेकर 2016 तक जब ये प्रधानमंत्री थे तो इनका बहुत अच्छा टेन्योर नहीं रहा भारत के साथ, है ना, भारत के साथ रिलेशन बहुत अच्छे नहीं रहे। और 2018 में जब ये आए, 2018 से लेकर अभी 2020 है, दो साल में अगेन बहुत अच्छे रिलेशन नहीं रहे। लेकिन जैसे ही ये प्रधानमंत्री बने तुरंत मोदी जी इनसे मिले, है ना, दोनों की मुलाकात हुई और लगा सब कुछ सही है, लेकिन कुछ भी सही नहीं था दोस्तों, कुछ भी सही नहीं था तब से लेकर अभी तक। अगेन अब काला पानी विवाद जो है वो चला आ रहा है, ठीक है। अभी भारत ने नया मैप जारी किया। अब देखिए भारत के पॉलिटिकल मैप की बात करें तो ये आप देख ही सकते हैं, ये काला पानी लिपुलेख है ना, ये वाला जो एरिया है ना, देखिए ये nepal है, ठीक है, ये भारत है, ठीक है, ये वाला जो एरिया है, ठीक है, यहां से शारदा रिवर भी बहती है, शारदा रिवर को एक तरीके से बाउंड्री माना जाता है nepal. यहां से आप देख सकते हैं, यहां पे आपको ज्यादा बेटर दिखेगा, ये वाला जो ट्राई जंक्शन एरिया है, ये काला पानी ये भारत ने अपने पास दिखाया। देखिए भारत का पूरा एडमिनिस्ट्रेशन है, ठीक है, भारत का ही, लेकिन nepal क्या बोल रहा है कि हमारा है, हिम्मत कैसे हो गई, तुमने अपने मैप में इसको दिखा दिया, ऐसे तो चलेगा नहीं बिल्कुल ये। उसके बाद भारत, अब देखिए इस पे पूरा सेपरेट लेक्चर है StudyIQ पे, महिपाल सर ने कवर किया, तो मैं इतना तो उस पर डिटेल में नहीं जाऊंगा। उसके बाद दोस्तों यहां पे दोस्तों लिपुलेख में भारत ने सड़क भी बनाई है ताकि कैलाश मानसरोवर की यात्रा जो है वो कम हो जाए, रास्ता कम हो जाए, आसानी से लोग जा सके। और उसमें भी nepal ने इशू कि आप कैसे रोड बना सकते हैं, और चाइना ने बोला nepal को बिल्कुल बिल्कुल बोलो, हाँ भारत को बोलो कि कैसे रोड बना सकते हैं, ये बिल्कुल रोड नहीं बना सकते। चाइना पूरा nepal को बैक कर रहा है कि पीछे हम खड़े हुए हैं, परेशान मत हो, भिड़ जाओ भारत से, ठीक है। तो केपी ओली एक तरीके से चाइना की बैकिंग पे भारत के खिलाफ बोल रहे हैं, है ना। अब चलो ठीक है, इसको हम एक बार इसको डिप्लोमेटिकली सुलझाया भी जा सकता है। ये विवाद काफी टाइम से चल रहा है, मतलब एक साल से 2018 के बाद से काला पानी विवाद ने बहुत तूल पकड़ लिया है, ठीक है।
लेकिन अभी इन्होंने बोल दिया कि कोविड नाइनटीन जो है ये एक इंडियन वायरस है, है ना। मतलब जो कोविड नाइनटीन है, जो भारतीय nepal आ रहे हैं, इसकी वजह से nepal में कोरोना वायरस फैल रहा है। अब nepal में दोस्तों कोरोना वायरस ऐसा नहीं कि nepal बहुत बुरी तरीके से कोरोना वायरस के वायरस के चपेट में है, ठीक है, वहां तो ज्यादा डेथ भी नहीं है, बहुत ही माइनर। लेकिन यहां पे केपी ओली ने बोला है कि भारतीय भारतीयों की वजह से nepal में कोरोना वायरस आया है। चाइनीज और इटालियंस को तो भूल जाओ, चाइनीज और इटालियन से ज्यादा खतरनाक है इंडियन वायरस, समझ रहे हैं। तो एक और कंट्रोवर्सी हो गई अभी, बॉर्डर कंट्रोवर्सी। और ये ऑफिशियल स्टेटमेंट्स है दोस्तों, ये केपी ओली ऑफिशियल स्टेटमेंट देते हैं, ये बहुत ही खतरनाक है, है ना। अगर ऑफिशियल स्टेटमेंट आ रहे हैं, अनऑफिशियली बोल रहे हैं तो ठीक है, लेकिन अगर ऑफिशियल कहीं पे कोई प्रधानमंत्री किसी देश का अगर ऐसा बोल रहा है तो ये भारत के लिए कोई अच्छा संकेत नहीं है, समझ रहे हैं। और अभी हमको देखना है कि और क्या-क्या होता है। अब nepal ने जो दोस्तों मैप जारी किया है उसमें काला पानी को अपना एरिया बताया। तीन एरिया पे बेसिकली विवाद है। लिपू लेक जो दर्रा है, लिपू लेक पास, दर्रे यहाँ पे बहुत मिलेंगे क्योंकि पूरी हिमालयन रेंज है, ठीक है। पास पता ही है आपको ना, दो जो दो माउंटेन होती है उनके बीच का रास्ता, ठीक है ना, जैसे ये बड़ी बड़ी पहाड़ियां हैं और उनके बीच का रास्ता ये होता है पास, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहीं से सामान ले जाया जाता है। तो लिपू लेक पास हो गया, काला पानी और लिम्पुधुरा, ठीक है, लिम्पिधुरा, ये तीनों एरिया जो है वो nepal के हैं। ये nepal के प्रधानमंत्री केपी ओली बोल रहे हैं। और अभी जो उन्होंने नया नक्शा निकाला है उसमें ये तीनों एरिया मतलब अपने पास उन्होंने रखे हैं। तो आप समझ रहे हैं। अब ये देखेंगे कब तक चलती है। फिलहाल ये लेक्चर था दोस्तों केपी ओली पे। आई होप समझ में आया होगा। इसमें मैंने nepal का इतिहास भी कवर किया है, भारत के साथ कैसे रिलेशन है। तो जब जब केपी ओली प्रधानमंत्री बने हैं तब तब भारत के साथ रिलेशन इनके अच्छे नहीं रहे हैं। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। जैसे सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग।